जय श्री कृष्णा, हर हर mahadev. कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। जीवन के अंदर सुख, समृद्धि, शांति चाहिए तो सावन के अंदर अपने घर में इन तीन तस्वीरों को जरूर स्थापित कर लीजिए। आपके घर के कोनों में अगर ये तीन जगह तस्वीरें रहेंगी तो कभी भी आपको जीवन में असफलता प्राप्त नहीं होगी, आप भाग्यहीन नहीं रहेंगे। आपके घर के अंदर कभी दुख, दरिद्र, कलेश नहीं आएगा। कौन सी है ये तीन तस्वीरें मैं बता देती हूँ, लेकिन इससे पहले आपको बहुत सारी चीज़ें और भी बतानी है। जैसे कि मैं कौन हूँ, मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूँकि आपकी Sarthi हूँ इसीलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। जब बात हो रही है तस्वीरों की तो कुछ चीज़ें मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी। घर के वास्तु के अनुसार अगर हम घर में टूटी हुई, फटी हुई तस्वीरों को रखते हैं तो ऐसा करने से घर में नेगेटिविटी आती है। घर के अंदर कभी भी पुरानी तस्वीरों को एकत्रित करके नहीं रखना चाहिए। या तो आप उन्हें वापस से अच्छी से फ्रेम करवा लीजिए या नए एल्बम में रखिए, तभी पुरानी तस्वीरों को आप संभाल के रख सकते हैं। हर पुरानी चीज़ को नया करते रहिए ताकि जीवन में नयापन आता रहे, जीवन चलित में रहे, कहीं पर भी रुके नहीं। घर के अंदर कुछ तस्वीरें रखना बहुत बुरा होता है, जैसे कि हिंसक, कोई भी ऐसी तस्वीर जिसमें कोई किसी को मार रहा हो, कोई ऐसी तस्वीर जिसके अंदर जंगली जानवर या खूंखार जानवर अटैक की मुद्रा में हो, ऐसी तस्वीरें घर में कभी नहीं रखनी चाहिए। घर के अंदर डूबने वाले जहाज की तस्वीर कभी नहीं रखनी चाहिए। घर में कभी भी आपको कॉइन्स या पैसों की तस्वीर अपनी ऐसी जगह पर नहीं रखनी चाहिए जहां पे सबकी नज़र पड़े। ऐसी जगह रखिए जो गुप्त स्थान हो, जहां सिर्फ आप देख पाएं उस पैसे को। खास करके अगर आप कुबेर जी की दिशा में इसे लगा कर रखते हैं गुप्त रूप से, तो ये आपके लिए बहुत काम करता है। इसी प्रकार घर के अंदर कभी भी आपको महाभारत का चित्र लगाकर नहीं रखना चाहिए। मंदिर में आप लगवा सकते हैं, वो बहुत अच्छा रहता है। अगर आपके मुकदमे चल रहे हैं, कहीं किसी से आपका विवाद चल रहा है, किसी भूमि को लेकर आपका कोई किसी के साथ वाद विवाद है, तो आपको ज़रूर महाभारत का एक चित्र ले जाकर किसी मंदिर में लगा देना चाहिए, लेकिन घर में ये चित्र कभी नहीं लगाते। कुछ लोग दौड़ते हुए घोड़ों का चित्र भी लगा लेते हैं, नहीं लगाना चाहिए। ऑफिस में लगाइए, कार्य क्षेत्र में लगाइए, जहां आपको दौड़ने की ज़रूरत है, भागते रहना है, भागते रहना है, भागते रहना है, वहां ये चित्र लगाइए ना। जहां सुकून चाहिए, ठहराव चाहिए, भागना दौड़ना नहीं है एक दूसरे से, एक दूसरे के साथ चलना है, साथ रहना है, वहां चित्र ऐसे लगाइए जो साथ का हो, साथी का हो। वहां पर कभी भी ऐसे चित्र मत लगाइए, वरना आपके जीवन में इसका नकारात्मक प्रभाव आएगा। सावन में ऐसी कौन सी तीन तस्वीरें हैं जिन्हें अगर आप अपने घर में लगा लेते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है। आप अपनी उत्तर दिशा के अंदर अर्धनारेश्वर का एक पोस्टर या एक तस्वीर लाकर जरूर लगा दीजिए। ऐसा करने से घर के आपसी लोगों में प्रेम हमेशा बना रहता है, एक दूसरे की बात को समझने की ताकत आती है, कम्युनिकेशन लेवल बहुत अच्छा हो जाता है, घर के अंदर रहने वालों का कंसंट्रेशन अच्छा होता है। कुछ घरों के अंदर लोगों को ये दिक्कत होती है कि हम चीज़ें भूल जाते हैं, हमें चीज़ें याद नहीं रहती हैं। बच्चों के साथ भी होता है। आप ये छोटा सा सरल उपाय करके देखिए और फिर देखिए बुद्धि कैसे तीव्र हो जाती है। कुछ लोग होते हैं ना, कोई मुंह पर कुछ कह जाए उस समय तो जवाब दे नहीं पाते, बाद में सोचते हैं अरे हमने ये कह दिया होता तो, हमने ऐसा बोल दिया होता तो। ये आपकी हाजिर जवाबी की कमी से होता है। अगर आप अपनी इस चीज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो ये छोटी सी तस्वीर लगाकर देखिए ना, कैसे जीवन के अंदर हाजिर जवाब हो जाएंगे आप। अगर जीवन में आपको किसी से बहुत ज़्यादा पीड़ाएं मिल रही हैं, शत्रु आपको बार बार दुखी कर रहा है, कोई चीज़ आपकी बार बार किसी व्यक्ति द्वारा अटका दी जाती है, आपका कोई मुकदमा निमट नहीं पा रहा है, आप किसी कार्य को कर रहे हैं और सफलता नहीं मिल रही, आप विदेश जाना चाह रहे हैं और आपका कार्य हो नहीं पा रहा है, तो आप अपने घर के वेस्ट साइड में 12 ज्योतिर्लिंगों का एक पोस्टर या फोटो मंडवा कर लगा लीजिए। करके देखिए, छोटा सा उपाय है लेकिन जीवन के अंदर इससे परिवर्तन बहुत जबरदस्त आता है। अगर पति पत्नी में आपस में प्रेम नहीं है, जब पति पत्नी में आपस में प्रेम नहीं होता तो मैं इसके लिए कौन से ग्रह को कारक मानती हूँ? हर बार बताती हूँ, गुरु अच्छा नहीं होगा तो जीवन के अंदर आपस में प्रेम कभी प्राप्त नहीं होगा, एक दूसरे को आप मान सम्मान नहीं दे पाएंगे। पति तू तड़ाके से बोलेगा, गालियां देगा, आपका अपमान करेगा, आपके परिवार का अपमान करेगा। अगर आप ये नहीं चाहते तो आप ये कार्य ज़रूर करें। ऐसा नहीं है कि केवल ये चीज़ पतियों पे ही लागू है, पत्नियां भी इस चीज़ में आती हैं। वो भी आपके परिवार के लोगों को कभी मान सम्मान नहीं दे पाएंगी, उनकी तरफ से भी आपके घर वालों को कभी अच्छा नहीं बोला जाएगा, उनका हमेशा आपके घर वालों से मनमुटाव रहेगा। ऐसी स्थिति परिस्थिति में आप अपने घर के नॉर्थ ईस्ट में एक शिव परिवार की तस्वीर लाकर लगा लीजिए, करके देखिए। आपके लिए छोटा सा उपाय है, लेकिन जब आप करेंगे तो इसका चमत्कारी रूप आपके सामने आएगा और आपका जीवन बदल जाएगा। ज़रूर करिएगा और मुझे बताइएगा कि इससे आपके जीवन में क्या परिवर्तन आया। मैं फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा। ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्ण।
सारथी मां त्रिशला jyotish के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। jyotish शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से jyotish की सभी परंपरागत विधाओं के साथ साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से jyotish विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने jyotish विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में best astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।